हरे krishna, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के अध्याय आठ में, जिसका नाम है अक्षर ब्रह्म योग, या इसे हम भगवत प्राप्ति भी कहते हैं। तो क्योंकि जैसे मैंने कल बताया था, भक्ति योग के अध्याय चल रहे हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्शन चल रहा है भगवत गीता का। बहुत ही सुंदर तरीके से भगवान ने भक्ति के बारे में हमें यहाँ बताया और भक्ति में क्या नहीं बताया, सब कुछ धीरे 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 भगवान विस्तार से बताते जा रहे हैं। तो हम सब लोगों को ये चैप्टर्स बहुत ध्यान से सुनने हैं। ट्वेल्थ चैप्टर तक भक्ति योग चलेगा और बिना किसी मतलब एक तरीके से बिना रुके हुए हमें इसे अवॉइड करे हुए हमें इसे ज्वाइन करना है, ऐसा नहीं हो। आपकी अटेंडेंस आप प्रॉपर रखिए कम से कम तब तक जब तक ये चैप्टर प्रॉपर चल रहा है। बहुत अच्छी तरीके से भगवान हमें भक्ति के बारे में समझाते हैं। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं भगवान ने आज हमारे लिए क्या रखा है। हरे krishna. कल हमने जाना था कि arjun का प्रश्न था कि कल arjun का प्रश्न नहीं था, एक्चुअली भगवान arjun को बता रहे थे कि भक्ति की शुरुआत के बारे में भगवान ने arjun को बताया था। आज ये चैप्टर जो है arjun के प्रश्न से स्टार्ट होता है। arjun भगवान से प्रश्न करते हैं। चलिए जानते हैं arjun अब क्या जानना चाहते हैं भक्ति के बारे में। arjun उवाच कितद् ब्रह्म किमाध्यात्मं किं कर्म पुरुषोत्तमम् आदिभूतं च किं प्रोक्तम् आदिदेवं किमुच्यते। arjun ने कहा, हे भगवान, हे पुरुषोत्तम, ब्रह्म क्या है, आत्मा क्या है, सकाम कर्म क्या है, यह भौतिक जगत क्या है तथा देवता क्या है, कृपया करके सब मुझे बताइए। तो arjun भगवान से अपने डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं कि कृपया करके मुझे बताइए ये सब चीजें क्या हैं, उन्हें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है। हे मधुसूदन, यज्ञ का स्वामी कौन है, वह शरीर में कैसे रहता है और मृत्यु के समय भक्ति में लगे रहने वाले आपको कैसे जान पाते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, भगवत प्राप्ति ही इस चैप्टर का नाम है और इसका मतलब ही यही है कि मृत्यु के समय भगवान को कैसे प्राप्त किया जाएगा। इसका मुख्य उद्देश्य ही ये है कि भगवान को कैसे प्राप्त किया जाए। तो भगवान यहाँ इसकी डिटेल देंगे। भगवत प्राप्ति चैप्टर बहुत ही ज्यादा सुंदर है और हम अगर एक बार सही तरीके से समझ लें अगर इसे, तो हमारा जीवन जो है वो बहुत सुंदर बन सकता है। जन्म जरा मरण मोक्षाय मामाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदुःखस्त्रस्न अध्यात्म कर्म चाखिलम। जो जरा तथा मृत्यु से मुक्ति पाने के लिए यत्नशील रहते हैं, वे बुद्धिमान व्यक्ति मेरी शर, भक्ति की शरण ग्रहण करते हैं। वे वास्तव में ब्रह्म हैं क्योंकि वे दिव्य कर्मों से कर्मों में मेरी वे दिव्य कर्मों में कर्मों के विषय में, एक सेकंड थोड़ा सा डिस्टर्बेंस है। वे वास्तव में ब्रह्म हैं क्योंकि वे दिव्य कर्मों के विषय में पूरी तरह से जानते हैं। तो भगवान क्या कह रहे हैं कि जो जरा तथा मृत्यु है ना पाने के लिए पाने के लिए, मुख से मुक्ति पाने के लिए यत्नशील रहते हैं। मतलब कि हमारे जीवन की जो मेन समस्या है वो कौन कौन सी समस्या है? जन्म, मृत्यु और जरा व्याधि, है ना। जन्म लेना, मृत्यु होना, परेशानी होना, आ, मतलब जैसे ओल्ड एज होना आना और बीमारियां आना, ये हमारे जीवन की मुख्य समस्याएं होती हैं। तो जो भगवान की सेवा में लगे होते हैं या भगवान को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करते हैं, भगवान की शरण ग्रहण करते हैं या भगवान की भक्ति में जाते हैं, वो वास्तव में ब्रह्म है। ब्रह्म कौन है? जो भगवान की भक्ति कर रहा है, क्योंकि वे दिव्य कर्मों के विषय में पूरी तरह से जानते हैं। हम्म तो भगवान ने ब्रह्म बताया। अभी भगवान बताते हैं, साधिभूतादिदेवं मां साधियज्ञं च ये विदु प्रायाण काले अपि च मां ते विदुर्युक्त चेतसा। जो मुझ परमेश्वर को मेरी पूर्ण चेतना में रहकर मुझे जगत का देवताओं तथा समस्त यज्ञाविधियों का नियामक जानते हैं, वे वे अपनी मृत्यु के समय मुझ भगवान को समझ सकते हैं। भगवान कह रहे हैं जो पूर्ण चेतना में रहकर, जब उनकी चेतना बिल्कुल एक तरीके से सही होती है, जब वो एक्टिव होते हैं, स्वस्थ होते हैं, जब वो उस अवस्था में होते हैं जब उनकी सोचने समझने की शक्ति बिल्कुल सही होती है, तब वो अगर भगवान और सब भगवान के बारे में भगवान को जानते हैं और ये मानते हैं कि भगवान ही सब चीजों के कारण है और भगवान को सही तरीके से समझ पाते हैं, तो ही वो अपने अंत समय में भगवान को प्राप्त कर पाते हैं या याद कर पाते हैं। ऐसा भगवान क्यों कह रहे हैं कि आ, मतलब हमारी एक जो आ, सही समझ, अगर मुझे मतलब अभी क्या है कि मेरी सेंसेस सारी काम कर रही हैं, अगर इस सेंसेस में मैं ये जानूंगी कि हाँ भगवान सर्वोपरि हैं और वो परम, परम मतलब क्या कहते हैं परम भगवान है, परमेश्वर है और हमें उनका ध्यान करना चाहिए, तो ही ये होता है कि जब सेंसेस वीक पड़ रही होती हैं तो भगवान का ध्यान आ पाता है। अभी arjun के जो कुछ प्रश्न थे उनको यहाँ समराइज किया गया है और यहाँ पे लिस्ट करके समझाया जा रहा है। arjun के प्रश्न में से सबसे पहला प्रश्न था ब्रह्म क्या है, यानी ब्रह्म यानी आत्मा। तो ब्रह्म का उत्तर यहाँ दिया गया जीव, अविनाशी जीवित इकाई, इसे ब्रह्म कहा जाता है। ब्रह्म जो है वो दो जगह दो तरीके से इस्तेमाल होता है। एक तो होता है एक बार ही तो जैसे ऐसा कहा जाता है अहम ब्रह्मास्मि, तो जीव के लिए इसको बोला जाता है, पर कहीं कहीं भगवान के लिए जो जब ये ब्रह्म का शब्द आता है तो वहां पर ब्रह्म लगा दिया जाता है, है ना। भगवान को हम हमेशा पर ब्रह्म से जानते हैं। तो ब्रह्म जो है वो जीवित इकाई के लिए है। आध्यात्म क्या है? आध्यात्म है जीव का स्वभाव। हमारा जो स्वभाव है, प्रकृति जो हमारी है, उसे आध्यात्म कहा जाता है। ब्रह्म यानी जीव, जीव का स्वभाव क्या है? आध्यात्म। कर्म क्या है? शरीर की ओर, तन की ओर ले जाने वाली गतिविधियां या जिनके साथ बंधन लगे हैं फलों के, उन्हें कर्म कहा जाता है। इसके अलावा आदिभूत क्या है?
अधिभूत है भौतिक प्रकृति। हम जिस भौतिक प्रकृति में रहते हैं और इसका विदोहन करते हैं इसे अधिभूत कहा जाता है। आदिदेव क्या है? सुप्रीम डेमीगॉड, यानी कि यूनिवर्सल फॉर्म ऑफ god, जिसमें सारे ही भगवान का वो विश्व रूप, जिसमें सारे के सारे जो रूप वो हैं, देवी देवता हैं, वो सम्मिलित हैं। आदि यज्ञ क्या होता है? आदि यज्ञ है त्याग का भोग करने वाला, यानी कि परमात्मा। परमात्मा कहाँ रहते हैं? परमात्मा हम सबके हृदय में निवास करते हैं। और मृत्यु के समय krishna को कैसे याद किया जा सकता है? मृत्यु के समय भगवान को याद करने का एकमात्र तरीका है, और वो क्या है? जीवन भर भगवान का स्मरण करना। तो भगवान ने उनके इन प्रश्नों के उत्तर इस प्रकार दिए। तो अब भगवान आगे उन्हें डिटेल करते हैं, कैसे बताते हैं। श्री भगवान उवाच अक्षरम पर ब्रह्म परमं स्वभावो अध्यात्म उच्यते भूत भावो अभद्रकरो विसर्ग कर्म संगीता। भगवान ने कहा अविनाशी और दिव्य जीव ब्रह्म कहलाता है और उसका नित्य स्वभाव आध्यात्म कहलाता है। यही अभी हमने पढ़ा है। जीवों के भौतिक शरीर से संबंधित गतिविधियां कर्म या सकाम कर्म कहलाती हैं। तो जो एक जीव है, हमारा जो भौतिक शरीर है, इसमें एक जीव आत्मा, हमारी एक आत्मा होती है, हमारी प्राण शक्ति या चेतना होती है, उसकी वजह से हम एक्टिव होते हैं या जीवित होते हैं। जब वो निकल जाती है तो हम, हमारा जो होता है, जब हमारा शरीर का स्थान मतलब चेंज, देहांतरण होता है, तो क्या होता है कि एक शरीर से आत्मा दूसरे शरीर में चली जाती है। लेकिन <clears throat> हम बंध जाते हैं उन कर्मों के फल से जो हमने उस शरीर में रहकर करे थे, है ना। इस शरीर में हम जो कर्म कर रहे हैं इनके फल हमें अगले जन्म में भी भोगने के लिए मिलेंगे, क्योंकि आत्मा के संग जाते हैं वो कर्मों का जो अकाउंट है वो आत्मा के संग कैरिड फॉरवर्ड होता है। तो हमें बहुत सोच समझ के इन कर्मों को करना चाहिए, ठीक है। अभी आगे भगवान बताते हैं, श्री भगवान उवाच, ये तो मैंने बता दिया आपको, सेम है। अब ये कर्म हमें कैसे बांधते हैं? ये कर्म इस, इस प्रकार बांधते हैं, जैसे कि अगर कोई भक्ति भाव में भगवान की भक्ति करता है और भक्ति में कर्म करता है या krishna भावना अमृत कर्म करता है, तो उसकी गति क्या होती है? वो भगवान के धाम को पाता है, है ना। वो परा प्रकृति में चला जाता है, वो भगवान की लोक चला जाता है, ठीक है। और बहुत अच्छा जो दान पुण्य करते हैं, जो भगवान की भक्ति krishna भावनामृत कर्म तो कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ये तो krishna भावनामृत जो कर्म कर्म कर रहे हैं या भगवान की भक्ति सेवा जो कर रहे हैं वो उनके लिए है कि वो भगवान के धाम जाएंगे। लेकिन कुछ लोग अच्छे कर्म करते हैं ना, पुण्य कर्म करते हैं, तो पुण्य कर्मों का फल होता है। पुण्य कर्मों का फल क्या होता है? पुण्य कर्मों का फल उच्चतर लोक होते हैं, स्वर्ग लोक या और अन्य उच्चतर लोक होते हैं, ठीक है। वहां वो व्यक्ति अपना जो ये है उसके कर्मों का जो रिजल्ट आने वाला है वो उनको भोगता है, उतने समय तक के लिए वो वहां रहता है और उसके बाद फिर जन्म मृत्यु के चक्र में उसे पृथ्वी पर आना पड़ता है। पुण्य कर्म में, krishna भावना भवित कर्म में व्यक्ति गोलोक वृंदावन धाम या भगवान के धाम या वैकुंठ धाम या जहां पे भी भगवान ने हमारे लिए सुनिश्चित करा है वो वहां पहुंच जाता है। लेकिन यहाँ जो ये वाले कर्म है इनमें व्यक्ति स्वर्ग लोक जाता है और फिर वापस आता है। ऐसे ही कोई व्यक्ति अगर बुरे कर्म करता है या केवल भोग वाले कर्म करता है तो वो उसी प्रकार की योनियां और गति प्राप्त करता है। जैसे कि खाना पीना है तो सूकर की योनि मिल जाती है और भोग विलास में लगना है, यौन इच्छाओं की तृप्ति करनी है तो कहाँ पहुंच जाते हैं, कुकर की अवस्था मिल जाती है। तो मतलब ये जो जीवन है ये जैसे हमारे कर्म होंगे वैसा ही आगे का हमारा रिजल्ट होगा। तो इतना टेंशन जैसे हम लोग लेते हैं ना, पता नहीं हमारा अगला जन्म क्या होगा, बहुत सीधी सी बात है, रिजल्ट बहुत क्लियर है, जो आप करोगे वही आपको मिलेगा। तो हमें बहुत ध्यान से अपने कर्मों का चयन करना चाहिए और जब जिस समय ये जिस क्षण ये बात समझ में आ जाए कि हम लोगों की जो मतलब ज्ञान अगर हमें मिलना शुरू हो जाए और हमें समझ में आ जाए सही क्या है गलत क्या है, तो तुरंत ही हमें अपने कर्मों को सही कर लेना चाहिए। जैसा कि महिमा माता जी कल बता भी रही थी कि उन्होंने बहुत अच्छे से सारी चीजों को करना शुरू कर दिया है। जो भी उनको लगता था कि भक्ति में दिक्कत करने वाली चीजें उन्होंने छोड़ दी हैं। उनको मतलब अगर घर से फैमिली से भी बोला जाता है कि अभी रुक जाओ, अभी क्या एज नहीं है, ये नहीं है, फिर भी माता जी अपना डिवोशन स्टार्ट रखे हैं, करते हुए बढ़ता बढ़ा रही हैं, आगे भक्ति में जा रही हैं। तो बहुत सुंदर तरीका है ना कि हम लोग कोई हमें रोके कुछ भी करे, लेकिन हमारा सब सबका जीवन अपना अपना है। देखिए सब अलग अलग जन्म लिए हैं सबने और अलग अलग ही सबकी मृत्यु होगी। ये परिवार तो हम लोगों के एक साथ यहाँ रहने का साधन है, हम इस परिवार से जुड़े हैं। जन्म मृत्यु एक्चुअली हमें जन्म लेने के लिए एक परिवार की जरूरत होती है और फिर आगे उस जीवन को चलाने के लिए भी एक परिवार की जरूरत होती है। तो उसके लिए भगवान ने अरेंजमेंट करके भेजे हैं। लेकिन जैसे इंडिविजुअल सब आए हैं वैसे ही इंडिविजुअल सब जाएंगे। तो अगर आपकी साधना में या भक्ति में या उसके प्रयत्न में कोई अगर दिक्कत कर रहा है तो वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि शायद वो उस बात को अभी पूरी तरीके से जानते नहीं है। लेकिन अगर आप लोग भक्ति में हैं या आपको ये बात समझ में आती है कि हमारे लिए ये भक्ति बहुत ज्यादा जरूरी है या भगवान का नाम हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने लिए बनती है, कोई और आपके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। जिस समय हमारा फाइनल टेस्ट होगा कोई और नहीं होगा, सब हाथ पकड़ के शोर मचाना तो शुरू कर देंगे, हाय जा रहे हैं, मर रहे हैं, या फिर अचानक से क्या पता हमारी मृत्यु हो जाए, किसी को पता ही ना चले। तो वो जो सिचुएशन है वो हमें फेस करनी है और वो हम सबको फेस करनी है। वो कभी भी आ सकती है, वो आज इसी क्षण भी आ सकती है, क्या पता मेरी आवाज आनी अभी बंद हो जाए आप लोगों को, तो वो कभी भी हो सकता है। ये एक ऐसा टेस्ट है जिसके लिए कोई भी ना डेट निश्चित नहीं है। हमारे इस एग्जाम की डेट हमें नहीं पता, सिर्फ प्रभु, प्रभु को पता है, भगवान को पता है। तो जो फाइनल एग्जाम हमें अपनी लाइफ का देना है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम है, उसके उसको छोड़कर हम जिंदगी भर पता नहीं कौन कौन से एग्जाम्स की तैयारी में लगे रहते हैं।
और हम ये भूल जाते हैं कि वो ही हमारे जीवन का सच है। कहीं पर भी मृत्यु की तैयारी नहीं कराई जाती कहीं पर भी, और ये सिर्फ भगवत गीता में बताया जाता है हाउ टू लिव और हाउ टू लीव। यहाँ ही भगवान ने ये बताया है कि कैसे आपको ये जीवन जीना और कैसे इस जीवन से जाना है और आगे का जीवन कैसे सुंदर बनाना है। तो इसको अगर हमने सुन लिया और सुनने के बाद भी अपने जीवन में नहीं उतारा तो भगवत गीता को सुनने का कोई भी फायदा नहीं होगा। कम से कम भगवत गीता से वो चीजें तो अपना लीजिए जो हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं। हम ये अगर मनुष्य जन्म में भी है ना तो अपने आप का बहुत मतलब प्राउड फील करने की, अपने आप में अहंकार लाने की बात नहीं कि मैंने बहुत पुण्य कर्म करे तो मुझे मनुष्य जन्म मिला है। आपको ये सोचना चाहिए कि अगर हम मनुष्य जन्म में हैं तो ये इसका, इसका ये इसलिए है क्योंकि हम आज भी बद्ध जीव हैं, हम आज भी बंधन में हैं, हमें अपनी मुक्ति के लिए प्रयास करना चाहिए। और मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, क्योंकि भक्त बड़े बड़े जो भक्त हैं भगवान के, वो कहते हैं कि हमें ये बंधन स्वीकार है, मनुष्य जन्म हमें स्वीकार है, बस हमें प्रभु की भक्ति मिलनी चाहिए। तो ये हम पे भगवान की कृपा है कि हमें भगवान की भक्ति मिल रही है। तो किसी भी कारण से आपको अपनी भक्ति नहीं छोड़नी, अदरवाइज जो रिजल्ट्स होंगे ना वो मैंने आपको बता दिए क्या क्या हो सकते हैं। तो भगवान की भक्ति में लगे रहिए और अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते रहिए और जितना हो सके और लोगों को भी अपने साथ जोड़िए। आदिभूतं शरो भावा पुरुषं च आदिदेवतम आदियज्ञो अहं वा अहमेवात्र देहे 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 भृतां वरः। हे देहधारियों में श्रेष्ठ, निरंतर परिवर्तनशील भौतिक प्रकृति आदिभूत यानी भौतिक अभिव्यक्ति कहलाती है। भगवान का विराट रूप जिसमें सूर्य, चंद्रमा तथा समस्त देवता शामिल सम्मिलित है, आदि देव कहलाता है। तथा प्रकृति देहधारियों के हृदय में परमात्मा, प्रकृति प्रत्येक देहधारी के हृदय में परमात्मा स्वरूप में स्थित परमेश्वर यज्ञ का स्वामी कहलाता है। तो ये जो भौतिक प्रकृति है ये आ, क्या कहलाती है? आदिभूत कहलाती है, अधिभूत कहलाती है ना। ये भौतिक प्रकृति जो है परिवर्तनशील है। आप देखते हैं कोई पेड़ आप लगाते हैं तो बीज से उत्पन्न होता है और फिर धीरे धीरे करके बड़ा हो जाता है। कोई बच्चा अगर जन्म लेता है तो वो बड़ा होता है, बाल्यावस्था से किशोर अवस्था, युवावस्था में जाता है। फिर आप देखते हैं कि कोई भी चीज, जैसे कोई पेड़ है, कोई पक्षी है, पेड़ ही समझ लीजिए, फिर वो जो बहुत बड़ा होता जाता है तो वो धीरे धीरे करके नष्ट हो जाता है। तो परिवर्तन हमेशा चलता रहता है, चाहे हम अपने ऊपर अप्लाई करके देख लें या तो हम आ, किसी भी चीज को उठा के देख लें। जो भी चीज उत्पन्न यहाँ हुई है या जो भी चीज यहाँ पे स्थित है वो धीरे धीरे नष्ट होती है। निर्जीव चीजों के बारे में बात करूं अगर मैं आपके लिए, तो आप कोई अगर घर बनाते हैं तो एक समय बाद वो धीरे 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 ना डैमेज होना शुरू हो जाता है। कहीं पेंट खराब हो रहा है, कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही है, कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो उसको रिपेयरिंग की जरूरत पड़ती रहती है। तो जो भी कुछ है वो चेंज होगा ही होगा, है ना। तो ये परिवर्तन जो है वो हमारे कहते हैं ना, परिवर्तन संसार का नियम है। तो ये परिवर्तन का जो संसार का नियम है भगवान ने ही बनाकर भौतिक प्रकृति में दिया है। इसे हम समझ सकते हैं एक तितली के एग्जाम्पल से जो प्यूपा होता है वो तितली जो होती है वो मतलब प्यूपा फॉर्म करती है और प्यूपा से वो तितली में कन्वर्ट होता है। ये बेसिकली इस परिवर्तन को कोई रोक नहीं सकता, मतलब ये निश्चित ही है कि वो प्यूपा से तितली बनकर उड़ जाएगी। तो ये परिवर्तन निश्चित और ये परिवर्तन सभी चीजों पर अप्लाई होता है। भगवान का जो यूनिवर्सल फॉर्म है उसे आदिदेव कहते हैं और भगवान हमारे हृदय में विराजमान है और सभी यज्ञों के भोक्ता हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट बात भगवान इस श्लोका में बताने जा रहे हैं। अंतकाले च मामेव स्मरन् मुक्ता कलेवरं ये प्रयाति स मद्भावं याति नास्तत्र संशया। और जीवन के अंत में जो मेरा स्मरण करते हैं, शरीर मेरे स्मरण करते हुए शरीर त्याग करते हैं, वह तुरंत ही मेरे स्वभाव को प्राप्त करता है, इसमें रंच मात्र भी संदेह नहीं है। तो ये क्या सिचुएशन है? ये सिचुएशन है पितामह शरशैया पर, तीरों के शैया पर लेटे हुए थे, arjun के तीरों से बंधे हुए थे, इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था, लेकिन उन्होंने अपने प्राण नहीं त्यागे। कब तक नहीं त्यागे? जब तक भगवान समीप नहीं आ गए, युद्ध पूरा नहीं देख लिया और भगवान का सानिध्य नहीं मिल गया, भगवान को सामने देखे बिना उन्होंने अपने प्राण नहीं त्यागे। तो जिन्हें इनकी तो एक्चुअली इनका तो रिजल्ट ही था कि इन्हें मुक्ति मिलनी ही थी। जितने भी वहां पे ऐसे लोग थे जिनके मन में तो मतलब भगवान के लिए प्रेम था, लेकिन अपने किसी भी कर्तव्य की वजह से या किसी भी बंधन की वजह से वो दुर्योधन के साथ खड़े हुए थे, पर भगवान के लिए मन में श्रद्धा रखे हुए थे, उन लोगों की मुक्ति निश्चित थी, क्योंकि वो तो मरने ही वाले थे भगवान की योजना के अनुसार। तो इनकी मुक्ति निश्चित थी, लेकिन भगवान को देखकर प्राण त्यागना, इससे सुंदर कुछ हो सकता है क्या? इससे सुंदर कुछ भी नहीं हो सकता। तो अंत काल में जो भगवान का स्मरण करते हैं उनको भगवान तुरंत प्राप्त हो जाते हैं, वो भगवान के को एकदम प्राप्त कर लेते हैं। तो कई बार क्या होता है कि हम सबके जीवन में होना है और आसपास में चीजें होती भी हैं, तो प्रभु जी हमें बताते भी हैं, जो सीनियर हमारे प्रभु जी हैं, कि कभी ऐसा हो अगर जीवन में, मतलब ये घटना तो घटेगी ही, तो आपके साथ हो या किसी को नेचुरल, अगर ये नेचुरल डेथ वाला कोई प्रोसीजर होने वाला हो, कोई एजड है, किसी को जाना ही है अब, तो उन्हें ये करना चाहिए कि उन्हें उसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। जहां पर भी वो रहते हैं, जहां पर भी वो उनका रूम है, वहां पर अगर किसी की बिल्कुल ही लास्ट स्टेज चल रही है तो बताते हैं कि उनके सामने भगवान की तस्वीर ले आनी चाहिए, वो रख देनी चाहिए, प्लेस कर देनी चाहिए, और उनसे कहना चाहिए कि आप हरे krishna महामंत्र का जप करें। अगर वो हरे krishna महामंत्र का जप करने में उनके लिए पॉसिबिलिटी ना हो तो ऐसा कहा जाता है कि कोई और व्यक्ति उन्हें वो मंत्र सुनाए या फिर किसी भी तरीके से उनके कान में वो मंत्र जाना चाहिए। तो ऐसे क्या होगा कि अगर किसी, कई बार ऐसा होता है कि उनकी सेंसेस काम नहीं कर रही हैं, वो बोल नहीं पाते, तो दूसरा व्यक्ति इस काम को कर सकता है। कई बार ऐसा होता है कि वो आपको रिस्पॉन्स भी नहीं कर पा रहे हैं, तो भी आपको क्या करना होगा कि आपको इस मंत्र को उनको बोलना ही होगा, आसपास में उनके सराउंडिंग में किसी भी तरीके से बोलना होगा, ताकि वो सुन पाने की शक्ति उनके अंदर हो या ना हो, सामर्थ्य हो ना हो, वो उनके कानों में जाएगा ही जाएगा जाएगा। ये नेचुरल डेथ की बात कर रही हूँ मैं, जाएगा तो आप आ, मतलब उनको मुक्ति में आसानी होगी और उनको आ, मतलब अंत समय में भी अगर एक क्षण के लिए भी भगवान का ध्यान आ गया तो गति बहुत सुंदर हो जाएगी। और ये सब लोग अपने अपने तरीके से चीजों को करते हैं। प्रैक्टिकली मैंने खुद से देखा है अपनी आंखों के सामने, तो मुझे मतलब इस बात का बहुत ज्यादा बिलीव है कि वाकई में भगवान का नाम ही इस समस्या का समाधान है। क्योंकि ऐसा भागवतम में बताया जाता है कि जब मृत्यु होती है तो कई हजार बिच्छुओं के डंक मारने के समान वो दर्द होता है शरीर में। तो जब वो दर्द मतलब एक अगर बिच्छू काट लेगा तो हम वो डंक नहीं सहन कर सकते, तो इतना कैसे सहन कर पाएंगे। तो केवल भगवान का नाम ही वो सहारा है जो हमें इस परेशानी से निकाल सकता है। और क्या पता भगवान के नाम में वो भाव आ जाए कि हमें मुक्ति मिल जाए, है ना, तो हम लोग इस बंधन से निकल जाएंगे। तो हमें क्या करना है, जो भी हो जैसा भी हो, देखिए ये सच है, जाने वाले व्यक्ति के लिए दुख होता है, हम सबके मन में भाव आता है, लेकिन हमें ये चाहिए कि हम उनकी यात्रा को सुगम बनाएं, है ना। और साथ में हम खुद भी अपने जीवन में इसे पहले से ही प्रयास में रखें, कभी भी अंत समय आ सकता है, आपके लिए भी मेरे लिए भी। तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमें भगवान के नाम का स्मरण हमेशा करना चाहिए। अभी बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के दिमाग में आ रहे होंगे, वो धीरे धीरे arjun इसी चैप्टर में क्लियर कराएंगे। चलिए आगे जानते हैं भगवान और क्या बताते हैं। एक स्टोरी है महाभारत का, ये थोड़ा सा एक किस्सा है। इसमें महाभारत में युधिष्ठिर महाराज से प्रश्न पूछा गया था, सैकड़ों हजारों जीवित एक्चुअली कि आपके लिए सबसे अद्भुत क्या है। एक किसी यक्ष ने ये प्रश्न भगवान से उनसे पूछा था और उनके भाइयों को मूर्छित कर दिया था कि, तो उनसे पूछा था युधिष्ठिर महाराज से कि आप एक प्रश्न का उत्तर दीजिए तब मैं आपके भाइयों को जीवित या मतलब क्या कहते हैं मूर्छित है वो तो होश में लेके आऊंगा। तो उनसे पूछा था कि आपको इस संसार में सबसे आश्चर्यजनक या अद्भुत चीज क्या लगती है। तो युधिष्ठिर महाराज ने प्रश्न का उत्तर दिया था बहुत ही समझदारी से, सैकड़ों हजारों जीवित संस्थाएं हर पल मौत से मिलती हैं, यानी कि जीव जो है, यानी कि इंसान जो है वो, या फिर जीव जंतु कोई भी, जीवित संसार का मतलब यहाँ यही है। लेकिन फिर भी एक मूर्खतापूर्ण जीवन जीने वाला खुद को मृत्युहीन समझता है। हम लोग जो जीवन जीते हैं हमारे दिमाग में कभी भी नहीं आता कि हमें मरना है या हम मर जाएंगे, हमें कभी भी नहीं सोचते और हम उल्लास के साथ इस जीवन को जीते चले जाते हैं और मृत्यु की तैयारी ही नहीं होती। यह इस दुनिया का सबसे अद्भुत चीज है, मतलब हमें मरना है और हमारे पास उसकी कोई तैयारी नहीं है।
आप कहेंगे माता जी आप तो नेगेटिव थॉट हमारे दिमाग में डाल रहे हो, मरना है मरना है मरना है मरना है तो मर जाएंगे। अरे मर जाएंगे लेकिन कहाँ फंसेंगे आप नहीं जानते। उस बात को ही समझाने के लिए भगवान को इतनी बड़ी भगवत गीता हमारे लिए भेजनी पड़ी। अगर ये बात हम समझ जाते तो पहली बात तो हम यहाँ आते ही नहीं, अगर आ भी गए थे तो ये टेंशन नहीं होती कि भगवान को भगवत गीता हमारे लिए दूसरी बार भेजनी पड़ती। भगवान के प्रयास समझिए, आप अभी कलयुग के स्टार्टिंग फेज में हैं। अगर कलयुग और बढ़ता जाएगा, अगर हमने इस जन्म में प्रयास नहीं करा, भक्ति नहीं करी, तो कलयुग इतना घोर आने वाला है। जो इतना इजी अभी हरे कृष्ण महामंत्र मिला ना, पूरी तपस्याएं यज्ञ की और मंदिरों के निर्माण को छोड़कर केवल हरे कृष्ण महामंत्र का हमें साधन मिला है, जो इतना आसान अभी दिखाई दे रहा है कि हरे कृष्ण महामंत्र बोलने से आप मुक्ति पा सकते हैं, तर सकते हैं, वो आगे आने वाले वर्षों में बहुत ज्यादा कठिन हो जाएगा। और कलयुग इतना घोर और इतना विकट आने वाला है कि मतलब यहाँ बहुत ही खराब होने वाला है। भागवतम में ये सारी बातों की चर्चा आप लोग सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। तो बहुत अच्छा होगा कि अभी से अपनी तैयारी कर लीजिए। अब यहाँ आती है भरत महाराज की स्टोरी, मैंने पहले भी आपको सुनाई थी। उनको आसक्ति हो गई थी हिरण से, तो हिरण के मोह में फंस गए थे। हिरण के मोह में फंसने से उनका नुकसान क्या हुआ, जिसलिए घर बार छोड़ा, भगवान की पूजा पाठ में लगे थे, वो मोह उन्होंने हिरण से कर लिया। हुआ क्या आगे, आगे जानते हैं। यम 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 वापि स्मरन् भावम तजन्ते कलेवरम तम ताम तमे वैति कौन्तेय सदा तद भावा भवित। हे कुंती पुत्र, शरीर त्यागते समय मनुष्य जिस जिस भाव का स्मरण करता है वह उस भाव को निश्चित रूप से प्राप्त करता है। तो यहाँ बात आती है कि जो ये भरत महाराज थे, इन्होंने क्या करा कि ये आए तो थे भगवान को प्राप्त करने के लिए, अटैचमेंट कर लिया हिरण से। एक समय हिरण कहीं चला गया, उसे ढूंढते ढूंढते पहाड़ी पर जा पहुंचे। पहाड़ी पर जाते उनका पैर फिसला और मेरा हिरण मेरा हिरण क्या होगा, कैसे होगा, उसका क्या होगा, सोचते सोचते उनके प्राण निकल गए। ऐसा करने पर क्या हुआ, ऐसा होने पर यह हुआ कि उनको जो अगला जन्म मिला वो हिरण का मिला। हमारी इच्छा और हमारा भाव और हमारे कर्म, ये सब मिलकर हमारा जो है ना अगला शरीर निश्चित करते हैं। तो उनका जो भाव था, उनकी जो आसक्ति थी वो हिरण में ज्यादा थी, है ना। कर्मों से के ऊपर का रिजल्ट जो था वो हिरण का भाव ज्यादा था कर्मों के ऊपर, तो उनको जो योनि मिली वो हिरण की मिली। ये अलग बात है कि भगवान ने फिर उनके लिए अरेंजमेंट करे और उसके बाद उन्हें मुक्ति मिली, लेकिन जो एक इतने सिद्ध पुरुष थे उनको भी एक हिरण का जन्म लेना पड़ गया एक भाव के चेंज होने की वजह से। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें आ, मतलब अपनी चेतना को सही रखना है और सही जगह जाना है। ये स्टोरियां, स्टोरीज जो आती हैं भागवतम में या जो हमें कहानियां बताई जाती हैं, ये इसलिए बताई जाती हैं ताकि हम उससे कुछ सीखें और उससे कुछ शिक्षा ले सकें और जीवन सही तरीके से कैसे चल सकता है उसे हम जान पाए।
तस्मात् सर्वेषु कालेषु मामनुस्मरं युद्ध च मय्या अर्पितो मनोर्बुद्धि मार्मवेश्यस्य संशया। अतएव हे अर्जुन, तुम सदैव krishna रूप में मेरा चिंतन करना चाहिए और साथ ही युद्ध करने के कर्तव्य को भी पूरा करना चाहिए। अपने कर्मों को मुझे समर्पित करके तथा अपने मन एवं बुद्धि को मुझमें स्थिर करके निश्चित रूप से मैं तुम मुझे प्राप्त कर, कर सकोगे। तो अभी देखिए, एक डाउट तो यहाँ ये क्लियर होता है कि क्या हम केवल भक्ति करते रहें? भगवान ये नहीं कह रहे हैं कि आप केवल भक्ति करते रहें, भगवान कह रहे हैं आप अपने कर्तव्य भी पूरे करें। जो आपके कर्तव्य हैं उन्हें निश्चित तौर पर आप पूरे करें, लेकिन भगवान की भक्ति के साथ पूरे करें। ये आपको खुद ही मैनेज करना होगा। आपको भगवान की भक्ति को अपने सारी चीजों के साथ जोड़ना होगा, ताकि आप, भाई देखें, एक ही जीवन मिला है, इस एक जीवन में आपको ये कर्तव्य भी पूरे करने हैं अपने जीवन के, और इस एक जीवन में आपको भक्ति भी करनी है। तो बैलेंस तो बनाना आपका काम है कि अभी इन्हें आप कैसे करेंगे, है ना। तो बैलेंस बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। मतलब ये ऐसे हो गया, हमें खाना खाना भी खाना है और सोना भी है। तो आप मुझे बताइए, क्या खाना खा के काम चल जाएगा बिना सोए, या सो के काम चल जाएगा बिना खाए? दोनों ही चीजें जरूरी है ना। तो जो दोनों चीजें जरूरी है तो दोनों के लिए आप टाइम निकालते हैं ना। तो वैसे ही हमारे जीवन के लिए इन कर्तव्यों के संग, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के संग भक्ति भी जरूरी है, और इसके लिए समय निकालना हमारी जिम्मेदारी है, इसको बैलेंस करना हमारी जिम्मेदारी है। स्टार्टिंग में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, धीरे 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 आप इसे सीखते चले जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये यूथ बैच है, लेकिन ये इसमें यूथ को भी ये जानना बहुत जरूरी है कि ये जीवन जो है ये केवल मौज मस्ती के लिए नहीं बना है, ये जीवन बहुत सुंदर तरीके से जीने के लिए बना है, और वो तब हो सकता है जब हम भक्ति में आ सकें। तो आप लोगों को कई बार ये लगता होगा कि कंटेंट तो इसका बहुत हैवी है, यूथ वाली तो इसमें कोई बात नहीं है। यूथ वाली बात इसमें है क्योंकि यूथ जो है वो इतना छोटा मतलब एज में नहीं है जो इस बात को ना जान पाए। तो आपको समझना होगा कि हमारा जो जीवन है ये एक तो अनिश्चित है, दूसरी बात हमारा जो जीवन है वो भगवान की कृपा से अगर हमें मनुष्य जन्म मिला है तो ये अगर आप किसी भी तरीके के भोग में और एंजॉयमेंट में लगे हैं, कर रहे हैं, तो उन चीजों के संग मेरी रिक्वेस्ट है भगवान का नाम भी ले लीजिए, ताकि आगे का साधन, आगे का मार्ग जो है वो सुंदर हो जाए। अभी देखिए कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई भक्ति अभी करने का कौन सा समय है, अभी तो तुम छोटे बच्चे हो। आप लोगों को ये बोल दिया जाता है कि अभी तुम अपनी एजुकेशन तो पूरी कर लो, तुम पढ़ तो लो, तो वो भौतिक ज्ञान है जो इस जीवन को चलाने के लिए जरूरी है। भक्ति एक ऐसी चीज है जो अभी शुरू करोगे तो ही आगे तक चल पाएगी, क्योंकि भगवान ने भी बोला जो जीवन में मेरा स्मरण करेगा, जीवन भर मेरा स्मरण करेगा, वो ही मुझे याद कर पाएगा अंत समय में। अंत समय में भगवान याद ही नहीं आए तो क्या करोगे, है ना। तो आपको प्रयास तो करना होगा। छोटे बच्चों की बात करो तो प्रहलाद महाराज को 5 वर्ष की आयु से कहाँ भक्ति कर रहे थे? असुर घराने में उत्पन्न होकर जन्म लेकर भक्ति कर रहे थे और असुर गुरुकुल में बच्चों को भक्ति सिखा रहे थे। पांच वर्ष की आयु होती क्या है? आपके यहाँ बच्चा पांच वर्ष की आयु में सही तरीके से बोलना भी नहीं सीखता और वो भगवान की भक्ति का पाठ पढ़ा रहे थे। इससे बड़ी बात कुछ हो सकती है? कुछ भी नहीं हो सकती। हमें क्या करना है? हमें इन सब चीजों से प्रेरणा लेनी है, खुद को हमें इन सब चीजों से जोड़ना है ताकि हम भगवान की भक्ति में बढ़ सकें। मैं कहती हूँ रोज ना भगवान का धन्यवाद करो, भगवान आपने मुझे इतना सुंदर जीवन दिया और इसे सुंदर बनाने के लिए भगवत गीता को भेज दिया। रोज इस बात के लिए भगवान का धन्यवाद करना चाहिए हमें, है ना। बहुत ही सुंदर जीवन भगवान ने हमें दिया है और उससे भी सुंदर बात ये हुई कि भगवत गीता हमारे जीवन में आ गई। इससे सुंदर और कुछ हो ही नहीं सकता। पता नहीं कौन से जन्म का पुण्य कर्म हमारा फलित हो रहा है कि हम सब आज बैठकर इस भगवत गीता का स्मरण कर पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, श्रवण कर पा रहे हैं। बहुत ही बड़ी बात है। पता नहीं कौन सा ही पुण्यकर्म, क्या पता आप लोगों का कोई पुण्यकर्म था जो मुझे मेरे संग जुड़ा हुआ था कि मैं इसे बोल पा रही हूँ आप लोगों के साथ। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आपकी वजह से मुझे ये बोलने का मौका मिल पा रहा है। तो हम सबको एक दूसरे को धन्यवाद करते हुए, भगवान को धन्यवाद करते हुए इसको अपने जीवन में ऐसे उतार लेना चाहिए कि इसके बिना हमारा जीवन रहे ही ना, है ना। तो प्रहलाद महाराज से हमें प्रेरणा लेते हुए आगे बढ़ना चाहिए। अभ्यास योग युक्तेन चेतसा अनन्यगामिना परम पुरुषम दिव्यम यति पार्थ अनुचिंतयन। हे पार्थ, जो व्यक्ति मेरा स्मरण करने में अपना मन निरंतर लगाए रहते हैं, अविचल भाव से भगवान के रूप में मेरा ध्यान करते हैं, वह मुझको अवश्य ही प्राप्त करते हैं। भगवान गारंटी दे देते हैं हर बात की, इससे ज्यादा गारंटी और क्या चाहिए हमें। भगवान कह रहे हैं निश्चय ही मुझे प्राप्त करते हैं। अपना मन जो है भगवान के संग जोड़ दो, टेंशन नहीं लेनी आपको किसी भी तरीके की। एग्जाम्स है, प्रिपरेशन करो, भगवान के नाम से शुरू करो, भगवान को धन्यवाद करते हुए खत्म करो, ठीक है। आप, आप कुछ और कार्य करने जा रहे हो, भगवान के नाम से स्मरण करके शुरू करो, तो भगवान जुड़ गए, उसमें कोई इतना बड़ा टास्क थोड़ा है। भाई खाना खाना है आपको तो प्रसाद बना के खा लो, भगवान जुड़ गए, है ना। किसी को हेल्प करनी है तो भगवान को ध्यान करके, भगवान को समर्पित करके कर दो, भगवान जुड़ गए। आपको कहीं पे भी कुछ और अपनी रेगुलर ड्यूटीज भी पूरी करनी है, आपको अपनी जॉब पे जाना है तो हरे कृष्णा हरे कृष्णा बोलते हुए चले जाओ, भगवान जुड़ गए। अब ये थोड़े ना वहां पे मीटिंग चल रही है तो बॉस आपसे कह रहे हैं कि मुझे इसका रिप्लाई आपसे चाहिए, आप कहेंगे हरे कृष्णा, कहेंगे और बताइए डिटेल्स क्या है इसकी, आप कहेंगे हरे कृष्णा। ऐसे नहीं होगा। आपको क्या करना होगा, उनका ध्यान करना है, कर्तव्य पूरा करना है। ऐसा नहीं है कि उनका ध्यान करना है और कर्तव्य पूरा नहीं करना है। सारे काम कीजिए भगवान के नाम के साथ। इतनी सेंस तो हमारे अंदर होती है कि हमें भगवान का नाम कैसे लेना है, ठीक है। अजामिल की स्टोरी आती है, बहुत बड़े भक्त थे। एक बार उनके पिता ने उनको जंगल में कुछ लकड़ियां लेने भेज दिया। देखा कहीं एक युवक युवती जो थे वो किसी अलग तरीके की सिचुएशन में थे, उनका जो था मन जो था वो वहां की तरफ आसक्त हो गया। वो युवती एक वैश्या थी, उसके संग संग कर लिया और उसके संग विवाह कर लिया। विवाह करने पर बहुत सारी संतानें हुई, जिसमें से सबसे छोटे संतान का नाम उन्होंने नारायण रख दिया। भक्ति से बहुत ज्यादा दूर हो गए, भक्ति से कोई कनेक्शन नहीं रहा और अपना पतन उन्होंने निश्चित कर लिया, भक्ति को बिल्कुल छोड़ दिया। अंत समय जब आया, मरने का जब टाइम आया, तो कौन आया? यमदूत उन्हें लेने के लिए आ गए। जो भक्त था, भक्त जो था वो यमदूतों के हाथ में फंस गया। कितना बड़ा पतन पतन हो गया। लेकिन एक ही कार्य अच्छा करा था, अपने बच्चे का नाम नारायण रख लिया था। गलती से क्या हुआ, जब मृत्यु का समय आया, वो नारायण नाम का जो बच्चा था वो बहुत ही ज्यादा प्रिय था, तो उसकी आवाजें लगानी शुरू कर दी, नारायण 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 सुनो, नारायण सुनो, इस तरीके से बोलने लग गए। तो क्या होता है कि नारायण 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 की पुकार चल रही थी, तो जैसे ही वहां पे यमदूत आए थे वैसे ही वहां पर विष्णु दूत भी आ गए, क्योंकि पुण्य जन्म के कर्म भी थे पूर्व जन्म के, और अभी इसी जन्म की भक्ति भी थी। क्या पता वो भक्ति का स्तर बहुत अच्छा था, जो नारायण नारायण करते ही यमदूत के साथ साथ विष्णुदूत वहां पर उपस्थित हो गए। फिर यमदूत और विष्णुदूत के बीच में आर्ग्यूमेंट्स हुए कि ये हम लेके जाएंगे, ये हमारे साथ जाएंगे, इन्हें हमें लेके जाना है। विष्णु दूतों ने बोला कि एक काम करो, जाके यमराज से पूछ के आओ, जब हम आ गए तो तुम्हारी कोई आवश्यकता यहाँ पे नहीं है। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, हम यमराज से पूछ कर आते हैं। यमराज से पूछने गए, यमराज ने बोल दिया जहां विष्णु दूत पहुंच जाएंगे आप वहां किसी काम के नहीं रहेंगे, वो व्यक्ति फिर विष्णु दूतों के संरक्षण में ही जाएगा। ऐसा कहने पर विष्णु दूत यमदूत वापस हो गए, विष्णु दूत अजामिल को भगवान के धाम ले गए। और यहाँ देखिए सबका जो शरीर है वो बिल्कुल एक सा दिखाई दे रहा है। कैसा दिखाई दे रहा है? जैसा भगवान का शरीर होता है वैसा ही दिखाई दे रहा है। तो भगवान के धाम जाने के लिए हमें हमारा ये शरीर हमें छोड़कर भगवान के जैसा ही शरीर हमें मिल जाता है। वहां हमें गुण और सब चीजें भी उसी तरीके की वहां पे मिल जाती हैं। तो कोई पुण्य कर्म छोटा सा भी कब आपका फलीभूत हो जाएगा कोई नहीं जानता। कितना गलत संग करने पर भी, एक वैश्य के संग निर्वाह जीवन करने पर भी उनको क्या मिला? भगवान के साथ उनका भगवान का धाम मिल गया। भरत महाराज जो सब कुछ छोड़कर तपस्या कर रहे थे उन्हें क्या मिला? हिरण की योनि मिली। तो भाव क्या है, कर्म क्या है, सबका कॉम्बिनेशन बहुत सही तरीके से चलना बहुत जरूरी है। पता नहीं कौन सा भाव हमारा ऐसा सुंदर हो जाए कि भगवान हमें मिल जाए। वो एक क्षण है जो खटवांग महाराज जो है ना, एक क्षण में भक्ति प्राप्त कर लेते हैं, मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। और वो जीवन है जो जीवन ही जीवन चले, जन्म मरण लाखों योनियां बीत जाती हैं और मनुष्य बदजीव ही रह जाता है। तो बहुत ज्यादा जरूरी है जानना कि क्या सही और क्या गलत है, उसी अकॉर्डिंग हमें एक्शन करने चाहिए। मनुष्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सर्वज्ञ पुरातन नियंता लघुत्तम से भी लघुत्तम प्रत्येक के पालन करता समस्त भौतिक बुद्धि भौतिक बुद्धि से परे अचिंत्य तथा नित्य पुरुष के रूप में करे। सूर्य की भांति तेजवान है और इस भौतिक प्रकृति से परे दिव्य पुरुष है। तो जो ये मान लेता है भगवान ही सर्व कारों के कारणों के कारण है, ईश्वरम करण परम krishna, भगवान ही सब कारणों के कारण है। जो व्यक्ति मान लेता है वो हर चीज में है, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी, हमेशा रहने वाले हैं, नित्य रहने वाले हैं, छोटे से छोटे कण में है, बड़े से बड़े कण में है, सबके पालन करता है और हमारी इस भौतिक बुद्धि से समझने से परे हैं, अचिंत्य हैं, जिनका चिंतन ही नहीं करा जा सकता वो वो हैं। और भगवान सबसे ज्यादा तेजवान है, भगवान का बहुत दिव्य रूप है जो इस भौतिक जगत से कोई भी कनेक्शन नहीं रखता। भगवान अपनी शक्तियों के द्वारा इस जगत में रहते हैं। इस मनुष्य रूप में अगर हम भगवान हमें दर्शन दे रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि भगवान मनुष्य हैं। जो व्यक्ति इन बातों को जान लेता है उसका जीवन बहुत ही सुंदर हो जाता है। इससे सुंदर और कुछ बात ही नहीं होती। कितना छोटा सा बात बताई ना हमें भगवान ने, क्या कहा कि भगवान को भगवान मान लो और हरे कृष्ण महामंत्र का जप कर लो, तुम्हारा जीवन ये जो चल रहा है इसे इतना सुंदर बना देंगे, इतना सुंदर बना देंगे क्योंकि तुम कहोगे कि भगवान में धन्य हो गया है ना। ये जीवन को सुंदर बनाने के लिए भगवान का नाम स्मरण करना ही एकमात्र साधन है। अन्यथा जीवन के क्या क्या कष्ट हमारे लिए इंतजार कर रहे हैं ये आप जानते भी नहीं हैं। हमने पता नहीं क्या करा है क्या नहीं करा, कौन सा कष्ट हमारे जीवन में अभी आना बाकी है। वो जो हमारे कर्म फल होते हैं ना, एक तो होते हैं प्रारब्ध जो हमारे संग चल रहा है, एक होते हैं बीज रूप में कर्म जो संचित हैं, इकट्ठे हुए हुए हैं। जिस समय उनके बोने का टाइम आ गया ना, वो अंकुरित हुए बिना मानेंगे नहीं, वो हमें फल देकर ही जाएंगे। उससे पहले अपने आप को भक्ति में ले आओ। पता नहीं क्या करके हम आए हुए हैं और कौन सा कष्ट हमें इस जीवन में अभी देखना बाकी है। सबसे पहले भगवान के शरणागत हो जाओ और उनसे कह दो भगवान हम आपके शरण में हैं, हमें अपनी भक्ति दीजिए। इसके सिवा भगवान से कुछ मत मांगिए। अगर हमने ये करा तो भगवान जो बीज रूप हमारे कर्म है उनको होल्ड कर लेंगे और उन्हें आने ही नहीं देंगे। तो, तो ही हम भगवान से बच सकते हैं। अन्यथा अगर आप ये पाप पुण्य वाले कर्म के चक्कर में लगे ना, आपने सोचा कि मैं तो सब कुछ सोच के काम करूंगा, आज से मैं पाप कर्म नहीं करूंगा और सिर्फ पुण्य कर्म करूंगा और सिर्फ अच्छे कर्म करूंगा, सिर्फ यही करते रहे ना, तो पुण्य कर्म का भी बंधन मिलेगा ही मिलेगा। आप कितना भी सोच लो, कितना भी दिमाग लगा लो कि गलत काम मुझे नहीं करना है, आप नहीं बच सकते। पैर के नीचे चींटी आ गई, गलत काम हो गया है ना, कुछ ना कुछ रिजल्ट तो मिलेगा ही मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ खुद को कृष्ण से जोड़ना है, पाप पुण्य को पुण्य पुण्य करने हैं, पाप को नहीं करना है और कृष्ण से जुड़ना है, ये करना है आपको, ठीक है। तो हमें मुक्ति डेफिनेटली मिल जाएगी। और जो देवी देवता है वो भी भगवान की कथा का आनंद लेते हैं। ब्रह्मा जी और शिव जी सभी हमेशा कथा, भगवान की कथा का आनंद लेते हैं, भगवान के नाम का आनंद लेते हैं और सभी भक्तों को देते हैं। तो भगवान का नाम इतना ज्यादा पवित्र है। मामुपेत्य पुनर्जन्म दुखालयम शाश्वतम नानु नान ब्रुवन्ति महात्मना संसिद्धि परमागता। मुझे प्राप्त करके जो महापुरुष भक्ति योगी हैं कभी भी दुखों से पूर्ण इस जगत में, नित्य जगत में नहीं लौटते, क्योंकि उन्हें परम सिद्धि प्राप्त हो चुकी होती है। तो दुखालयम अशाश्वतम, ये जो संसार है ये दुखों का घर है, ये दुखालयम है, ये दुख का स्थान है। यहाँ हमेशा दुख मिलेगा। जो हमें लगता है ना कि ओहो लग्जूरियस कार मिल गई, वाओ कितना अच्छा, एक्साइटेड एकदम से, मतलब हमारा लाइफ हो गई, कितना मजा आने वाला है ना, कितना बढ़िया सुंदर घर बना लिया, अरे वाह मैं तो इसमें बहुत आराम से रहूंगा।
ये भौतिक है, नष्ट हो जाएगा एक ही क्षण के लिए, एक क्षण में भी हो सकता है, कुछ काल में भी हो सकता है, हमारे जीवन के बाद भी हो सकता है। डेफिनेटली नष्ट तो होना ही है। भोग का साधन है और भोग में ही उलझा के रखेगा। क्षणिक है, जो जो भी कुछ दिख रहा है सब क्षणिक है, सब जाएगा ही। रहेगा क्या? भगवान का नाम। तो दुख के सिवा जो हमें सुख दिखते हैं वो सुख है ही नहीं। अरे बहुत सुंदर पत्नी मिल गई, अरे वाह बहुत अच्छा जीवन हो गया, अब तो संतान उत्पत्ति और अच्छी तरीके से अपना घर परिवार चलेगा और हम एक ऐसे बिल्कुल बिल्कुल क्या कहना चाहिए, अ, मुझे वर्ड ध्यान नहीं आ रहा है, एक सभ्य, हाँ बिल्कुल सभ्य एक परिवार का एक एग्जाम्पल हम यहाँ सेट करके जाएंगे कि मेरी फैमिली से अच्छी किसी की फैमिली हो ही नहीं सकती। लेकिन वो क्या है, वो भी बच्चों के संग मोह का कारण बनेगा, है ना। तो सब कुछ यहीं रहेगा, है ना, और सब कुछ हमें यहीं रखेगा बांध के। हमें क्या करना है, है हमें इस दुखालयम अशाश्वत को बदल कर सुखालयम में जाना है, भगवान के धाम जाना है। अपने दिमाग में इस बात को रखना है। इस जगत में सर्वोच्च लोक से लेकर नियमित निम्नतर सारे लोगों दुख के घर हैं, जहां जन्म तथा मरण का चक्र लगा रहता है। किंतु हे कुंती पुत्र, जो मेरे धाम को प्राप्त कर लेता है वह फिर भी फिर यहाँ कभी जन्म नहीं लेता। तो पृथ्वी पर युद्ध चलते हैं, नर्क में दर्द है, है ना, और कुछ ना कुछ यहाँ ऐसा ही चलता रहता है। तो हमें भगवान के धाम जाना है जहाँ पे ये सारी परेशानियां नहीं है। मानव गणना के द्वारा ब्रह्मा का एक दिन की अवधि क्या है? छह लाख आठ लाख छह चाल आठ अरब छह सौ चालीस लाख वर्ष की है। जब ब्रह्मा का दिन प्रकट होता है, जीवों की भीड़ अस्तित्व में आती है, मतलब सृष्टि शुरू होती है जब ब्रह्मा जी का दिन होता है, और जब ब्रह्मा जी की रात होती है तब ये सृष्टि का सर्वनाश हो जाता है। बार बार दिन आता है, बार बार रात होती है, और प्राणियों का ये मेजबान सक्रिय होता है। फिर रात गिरती है, पदार्थ और व्यवसाय रूप से घुल जाता है। मतलब जब जब दिन होता है तब तक ये सृष्टि पूरी बनती है, और जब जब रात आती है तब तब ये सृष्टि चली जाती है। और वैसे ही ब्रह्मा का जीवन ऐसे ही चलता रहता है, और एक समय के बाद क्या होता है, ब्रह्मा का जीवन भी समाप्त हो जाता है, पूरी सृष्टि का पर मतलब बड़े वाला जो परम विलय होता है वो हो जाता है। इसके अतिरिक्त ये सृष्टि मतलब क्षणिक है, मोमेंटरी है, आएगी भी और जाएगी भी, खत्म हो जाएगी एक समय पे। इसके अतिरिक्त एक और अन्य अव्यय प्रकृति है जो शाश्वत है, इस व्यक्त अव्यक्त पदार्थ से परे है, ये पराश्रेष्ठ है, कभी भी नाश ना होने वाली है। जब इस संसार में सब कुछ लय हो जाता तब भी इस सृष्टि का नाश नहीं होता। तो भगवान की जो प्रकृति है, परा प्रकृति, परासृष्टि, वो शाश्वत है, कभी भी नष्ट नहीं होती है। सब कुछ खत्म हो जाए पर वो दुनिया कभी भी खत्म होने वाली नहीं है। इतना सुंदर धाम है भगवान का, वहां इतने सुंदर भक्त हैं भगवान के, और भगवान इतने सुंदर तरीके से अपने भक्तों के साथ रहते हैं। इससे सुंदर और कुछ हो ही नहीं सकता ना, कितना ही तो सुंदर है ये। देखिए इसका वर्णन यहाँ बताया गया है। गोलोक, यहाँ जो चार्ट दिखाया गया है गोलोक चार्ट है। गोलोक चार्ट में यहाँ पे दो आपको सर्कल दिखाई दे रहे हैं। राइट साइड पे अगर मैं बात करूं तो आप यहाँ देख रहे हैं, एक तो है हमारा ब्लैक सर्कल और एक लोटस वाली शेप में ऊपर है। तो जो नीचे आप देख रहे हैं वो गर्भोदकशायी ओशीन है, और ऊपर जो आप देख रहे हैं वो गोलोक वृंदावन धाम का चित्र है।
तो गर्भोदकशायी ओशीन जो है, समुद्र जो है, महासागर जो है, इसमें गर्भोदकशायी विष्णु जो है वो विराजमान है और उनके नाभि कलम कमल से निकले हुए ब्रह्मा जी हैं। ब्रह्मा जी से लेकर और नीचे तक भगवान की नाभि, ब्रह्मा जी से भगवान की नाभि के बीच में चौदह लोक हैं, जिसमें से सातवें स्थान पर हमारा पृथ्वी आता है। सात हमारे से उच्चतर लोक हैं, सात हमारे से निम्नतर लोक हैं, है ना। योनियों के हिसाब से, ऐश्वर्य के हिसाब से नहीं, योनियों के हिसाब से निम्नतर हैं। सात हमसे उच्चतर, छह हमसे उच्चतर लोक हैं, तो सातवां हमारा जो है वो पृथ्वी है। इसके अलावा अट्ठाईस नरक होते हैं जो इस गर्भोदकशायी ओशीन के नीचे होते हैं। तो जो यातनाएं मिलती हैं नरकों की, वो उन अट्ठाईस नरकों में मिलती हैं, जिसके लिए हमें यातना शरीर मिलता है और यातनाएं झेलनी पड़ती हैं। तो जो कर्म खराब करते हैं उनको यातना मिलती है और वो यातना झेलने के लिए नरक लोकों में जाते हैं। लेकिन जो सही कर्म करते हैं वो या तो पृथ्वी पर या तो पृथ्वी के उच्चतर लोकों में जाते हैं, या फिर कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कर्म थोड़े से ठीक थे लेकिन मनुष्य योनि के बराबर नहीं थे, तो जो और योनियां हैं नागलोक वगैरह वाली, उनमें जन्म हो जाता है, पर वहां पे भी बहुत ऐश्वर्य होता है। परंतु जो लोग भगवान के नाम का स्मरण करते हैं वो कहाँ जाते हैं? वो गोलोक वृंदावन धाम, इतना सुंदर पवित्र धाम है भगवान का, वहां जाते हैं। जो ये धाम आपको दिखाई दे रहा है लोटस शेप में, यहाँ भगवान विराजमान है, वहां सब कुछ शाश्वत है। भगवान का जो धाम है वो चिंतामणि पत्थरों से बना हुआ है। जैसा चिंतन होता है वो पत्थर वैसे ही बन जाते हैं, हीरा मोती है ना, और क्या बोलते हैं पन्ना और माणिक, जो भी जिस तरीके का चिंतन होता है वैसे ही बन जाते हैं। तो भगवान का धाम इतना सुंदर है। भगवान के यहाँ जो वृक्ष लगे हुए हैं वो हमेशा फल देने वाले हैं, सीजनल नहीं होते, वो हमेशा फल देने वाले हैं। वहां जो कामधेनु गाय हैं वो हमेशा दूध और फल देने वाली हैं, जो भी चाहो वो उनसे मिल जाता है, वो वो वाली प्रकृति की होती है। वहां भक्त जो है वो भगवान के बहुत ही सुंदर भाव से अनन्य सेवा में भगवान की भक्ति में लगे रहते हैं और भगवान के दर्शन प्राप्त करते रहते हैं। तो इतना सुंदर धाम भगवान का जब हमारे लिए इंतजार कर रहा है, तो हम कौन सी ही यहाँ भूलोक में पड़े हुए हैं, दुखालय में अशाश्वतम में पड़े हुए हैं, क्यों ना हम वहां की तैयारी करें, है ना। तो अभी बात क्या है कि जो स्वर्ग लोक तक या ब्रह्म लोक तक भी जाते हैं पुण्य जन्म अर्जित करके, वो उन्हें भोग कर वापस आते हैं। परंतु जो लोग भगवान के धाम की तैयारी करते हैं वो भगवान के साथ आनंद पाते हैं। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए। देखिए भक्ति जो है, आपने एक बार हरे krishna बोल दिया ना, मैं आपको हरे krishna बुलवाती हूँ, एक बार भी आपने हरे krishna बोला ना तो वो भी आपको पुण्य फल देकर जाएगा, krishna भावना भवित पुण्य फल। तो आपको क्या करना है, आपको प्रयास करना है। भक्ति क्या है, वो प्रयास है। भगवान भक्ति में हमारा प्रयास देखते हैं, क्योंकि भक्ति कभी पूर्ण नहीं हो सकती है ना, ये एक निरंतर चलती रहने वाली प्रक्रिया है, ये पूर्ण नहीं होगी क्योंकि ये इसमें तो हमें प्रयास ही करना है ना। भगवान हमारा प्रयास देखेंगे कि हमने किस भाव से भक्ति करी है, हमारा वही एक बेसिकली कह लीजिए कि स्केल जो है, टेस्ट है ना, अ, मतलब हमें चेक करने के लिए जो स्केल है वो वही है कि कैसा भाव रहा है आपकी भक्ति का। तो भक्ति में अगर हमने थोड़ा सा भी प्रयास करा है तो भगवान हमें उस, हमारे उस प्रयास को बढ़ाने के लिए पूरी सपोर्ट बता दे देते हैं, सराउंडिंग्स वैसी कर देते हैं, एनवायरनमेंट वैसी कर देते हैं। एक बार इन करके देखिए, एक बार स्टेप इन हो जाइए, एक बार एक कदम बढ़ा लीजिए, हर अरेंजमेंट भगवान करेंगे आपके लिए। हर अरेंजमेंट आपको पता भी नहीं चलेगा ये हो कैसे गया, मैंने तो सोचा ही नहीं था, मैं तो इस लायक ही नहीं था, ये हो कैसे गया और मैं ये कर पा रहा हूँ। ये ताज्जुब हमें खुद पे फील होता है, खुद पे। जब हम सुबह उठकर अ, मतलब खुद को देखते हैं कि भाई हम इतने सुबह चार बजे उठ जाते हैं, मंगला आरती, माता जी तो बहुत जल्दी साढ़े तीन बजे उठ जाती हैं और मंगला आरती और जब सारी चीजें पूरे करते हैं तो आश्चर्य की बात ये होती है कि क्या ये वो मैं ही हूँ जो कभी सोने नींद उसे इतनी प्यारी होती थी, है ना, भगवान का नाम तो बहुत ही दूर था हमारे जीवन में, तो क्या ये हम वही लोग हैं जो हम ये कर पा रहे हैं? इतना अरेंजमेंट भगवान ने हमारे लिए कैसे कर दिया? इतनी सिचुएशंस में हम लोगों के सबके संग फैमिली सिचुएशंस और सब कुछ लगी रहती हैं, इन सिचुएशंस में हम भक्ति कर पा रहे हैं भगवान की, एक मतलब वो भगवान की कृपा के सिवा नहीं हो सकता बिल्कुल भी कि हम एक मुंह से एक बार भी हरे krishna बोल दें, ये निकल ही नहीं सकता। पता है लो, जो लोगों की ना जो ये जीभ होती है ना, ये लॉक हो जाती है। अगर आप बोलने का प्रयास भी करना चाहो ना तो अंत समय में, या कभी कभी ऐसा होता है किसी को ना पैरालिसिस हो गया, बोल ही नहीं पा रहा मुंह से, बोल लो क्या बोलोगे, ऐसे भी तो लोग इस जीवन में है ना। लेकिन हम बोल पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, भगवान ने हमें सक्षम बनाया है। भाई इससे सुंदर कुछ हो सकता है क्या मेरे जीवन में? तो भाई इससे सुंदर कुछ भी नहीं हो सकता, और मुझे ऐसा लगता है कि किसी के जीवन में भी इससे सुंदर कुछ नहीं हो सकता। भक्ति और मुक्ति मतलब मुझे नहीं पता, बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, मैं हमेशा आपसे कहती हूँ, लेकिन जो मैं फील कर पाती हूँ वो ये होता है कि हम इसे जी पा रहे हैं, भगवान का नाम ले पा रहे हैं। मेरे लिए तो यही भक्ति और यही मुक्ति है, इसके, इसके सिवा कुछ भी और नहीं है। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग भी अपने जीवन में इस बात का अनुभव करें। और हम फिर से वापस आ जाते हैं टॉपिक पर, <laughs> भगवान के धाम पर। भगवान का धाम बहुत सुंदर है और भगवान का धाम जो है उसे प्राप्त करने की आप इच्छा तो कर सकते हैं, लेकिन वो हमें मिलेगा नहीं मिलेगा वो भगवान के हाथ में है। कम से कम गारंटी पता है क्या हो जाएगी, टॉपिक ये था, गारंटी ये हो जाएगी अगर आप एक बार भी हरे krishna बोलेंगे तो गारंटी ये हो जाएगी कि आपको मनुष्य जन्म निश्चित ही मिलेगा। उससे वो मिलने से क्या फायदा होगा, क्योंकि जन्म तो आपको किसी को भी कोई और भी मिल सकता है, जरूरी थोड़ा ना मनुष्य जन्म ही मिलना, लेकिन मनुष्य जन्म जो सबसे उच्च श्रेणी में आता है, मनुष्य जन्म मिलने से फायदा ये होगा कि हम भगवान की भक्ति आगे के जीवन में भी कर पाएंगे। आपने अगर हरे krishna बोला तो आपका मनुष्य जन्म निश्चित है। भगवान की भक्ति में कुछ हो या ना हो, आपका मनुष्य जन्म जरूर निश्चित हो गया। भगवत धाम मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं, कितने जन्म और भक्ति करनी पड़ेगी, पर ये निश्चित है कि भगवान हमारे लिए वो अरेंजमेंट्स बनाएंगे, जैसे आप बना रखे हैं ना अरेंजमेंट्स, आप सब भगवत गीता सुन रहे हो, वैसे ही अरेंजमेंट भगवान आपके लिए बनाएंगे और वो आपको, अ, अपने से कनेक्ट करके रखेंगे। तो हमें इस सुंदर गोलोक वृंदावन धाम का चिंतन करते हुए भगवान की भक्ति में लगे रहना है।
और भगवान वहां पर भी ऐसे ही लीलाएं करते हैं अपने धाम में, जैसी लीलाएं भगवान हमें यहाँ दिखाते हैं ना, लौकिक और अलौकिक लीला, तो वो सेम लीलाएं भगवान की भगवान के धाम में भी चलती रहती हैं। माखन चुराना, गैया को खिलाना, ये सब कुछ चलता रहता है। तो <clears throat> मुकुंद माला स्तोत्र में क्या बोला गया है? हे krishna, कृपया मेरे मन को तुरंत अपने चरण, अपने कमल के फूलों के पैरों की ओर जाने दें, जैसे कि राजहंस कमल के फूलों के तने में प्रवेश करता है, यानी भंवरा। जब मेरी अंतिम सांस के समय मेरा गला हवा पित्त कफ से की क्रिया से संकुचित हो जाता है तो मैं आपको कैसे याद रख पाऊंगा। तो यहाँ कहा जा रहा है जब मेरा अंत समय आएगा और मेरे मुंह से आवाज नहीं निकल पाएगी, मेरा गला जो है वो बैठ जाएगा, भर जाएगा, रुक जाएगा, तो मैं कैसे जा पाऊंगा, आपकी सेवा में मैं कैसे लग पाऊंगा। हे प्रभु मुझे अपने से अभी जोड़ लीजिए, प्लीज मुझे अपने से अभी जोड़ लीजिए, है ना, मुझे अपनी भक्ति अभी दे दीजिए, अंत समय में मुझे नहीं पता मेरा क्या होगा। तो जो ये विद्वान लोग हैं ना, जो इतने बड़े बड़े भक्त हैं ना भगवान के, ये ऐसे ही नहीं थे। इन लोगों ने सब कुछ फील करा है, रियलाइज करा है, इन चीजों को जिया है और इसीलिए भगवान से ऐसी ऐसी प्रार्थनाएं करी हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जीवन का अंत कैसा होता है। वेदेषु यज्ञेषु तपोषु चैव दानेषु युत, यत् पुण्य फलं प्रदिष्टम् अत्येति तद् सर्वमिदं विदित्वा योगी परम स्थानम, स्थानम उपेति चादयम्। जो व्यक्ति भक्ति मार्ग स्वीकार करता है वे देव, वे वेदाध्ययन, तपस्या, दान, दार्शनिक तथा सकाम कर्म से प्राप्त होने वाले फलों से वंचित नहीं होता है। वह मात्र भक्ति संपन्न करके इन समस्त फलों को प्राप्त कर लेता है और अंत में परम धाम को, नित्य धाम को प्राप्त होता है। तो केवल एक भक्ति करने से आपको वेदों का फल मिल रहा है, तपस्याओं का फल मिल रहा है, दान का फल मिल रहा है, दार्शनिकता का, सकाम कर्म यानी कि भौतिकता के लिए जो हम कर्म करना चाहते हैं ना, अपनी जो लिस्ट लेके जाना चाहते हैं ना, मैं कल बता रही थी अपनी लिस्ट लेके मंदिर नहीं जाना चाहिए, वो लिस्ट भगवान अपने आप ही पूरी कर देते हैं। सकाम कर्म का भी फल हमें मिल जाता है, हम किसी भी चीज से वंचित नहीं रहते हैं और भगवान हमारे लिए सारे अरेंजमेंट्स बना देते हैं। बिना मांगे सब कुछ मिल जाता है और मांगने पर शायद कुछ नहीं मिल पाता है ना। तो हमें बिना मांगे सिर्फ भक्ति ही चाहिए। और भक्ति में जब भगवान, भक्ति देखो भक्ति क्या चीज है, बहुत इजी समझाती हूँ। आप कहते होंगे ना माता जी भक्ति भक्ति करती हैं, भक्ति क्या है? भक्ति भगवान के लिए है ना, भगवान की आराधना है, है ना, भगवान के नाम का जप है। जब हम भगवान के नाम का जप करेंगे तो भगवान को तो हमारे पास आना ही होगा ना। तो जब भगवान आएंगे तो वो बिना वैभव, वैभव के आएंगे क्या? भगवान आएंगे तो सारे वैभव अपने आप लेके आएंगे ना, सारा, अ, श्रीफल अपने आप लेके आएंगे ना, सब कुछ, सब, सब कुछ सुख संपन्नता अपने आप लेके आएंगे ना। जब भगवान आएंगे तो माता लक्ष्मी कहाँ जाती हैं? वो तो अपने पति की सेवा में लगी रहती है ना। तो जब भगवान ही आ गए तो माता लक्ष्मी तो अपने आप आना होगा, वो आएंगी तो ऐश्वर्य आएगा, सारा वैभव आ जाएगा, सब कुछ तो आ जाएगा हमारे जीवन में। क्या जरूरत पड़ी है हमें भगवान से कहने की कि हमें अम, क्या कहते हैं, सुख दे दीजिए, संपन्नता दे दीजिए, धन दे दीजिए, ये कहने की जरूरत ही क्या पड़ी है। सीधे सीधे कहिए ना भगवान अपनी भक्ति दे दीजिए, भक्ति में सब कुछ आ गया, तो भगवान आ गए तो सब कुछ आ गया। और भौतिकता को देखो, भगवान भी तो ये जानते हैं ना, मेरा जो भक्त है वो मेरी भक्ति तभी कर पाएगा जब इसका जीवन सही तरीके से चल पाएगा। तो वो अपने भक्त के लिए सारे अरेंजमेंट कर देते हैं। भक्त, भगवान को भक्त से ज्यादा कुछ भी प्रिय नहीं है। जब भक्त के लिए भगवान अपनी प्रतिज्ञा तोड़ सकते हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं। कितने दयालु हैं, कितने कृपालु हैं भगवान, भक्त वत्सल हैं। ऐसे ही नहीं कहा गया, आगे आप पढ़ोगे इस टॉपिक को, भगवान भक्त वत्सल हैं तो भगवान भक्त वत्सल हैं, भक्त के लिए कुछ भी, कुछ भी है ना, भगवान भक्त के लिए कुछ भी कर सकते हैं। भक्तों की तो महिमा पढ़ते आ रहे हैं हम इतनी दिन से भगवत गीता में। तो prabhupada जी इसी इस अध्याय का यहाँ पर समापन करते हैं। चलिए जानते prabhupada जी क्या बता रहे हैं हमें। मनुष्य जीवन की विभिन्न आश्रमों के अनुष्ठानों को पार कर जाता है, भक्तों की संग, भक्तों की संगति आवश्यक होती है। मतलब हमारे जो जीवन होते हैं, जीवन है, इसमें जो अलग-अलग, अम, अनुष्ठान होते हैं वो सब पार हो जाते हैं, केवल भक्तों का संग हमारे लिए होना चाहिए। सातवें से लेकर बारहवें अध्याय तक भगवत गीता के सार के रूप में जो चैप्टर्स चल रहे हैं भगवत गीता का सार है। प्रथम छह अध्याय, अंतिम छह अध्याय, इन मध्यवर्ती छह अध्यायों का आवरण मात्र है, पात्र है। अ, जो फर्स्ट सिक्स चैप्टर थे कर्मयोग के और जो लास्ट सिक्स चैप्टर होंगे, अ, ध्यान योग के, ये इसे कवर प्रदान करते हैं, तरीके प्रदान करते हैं, प्रोटेक्शन प्रदान करते हैं। लेकिन जो सार है वो भक्ति है, जिसकी सुरक्षा भगवान करते हैं, इसकी सुरक्षा भगवान करते हैं। देखो कितनी बड़ी बात बोल दी ना, भक्ति की सुरक्षा भगवान कर रहे हैं, तो भक्त की सुरक्षा कौन कर रहा होगा? भगवान ही तो करेंगे। यदि कोई गीता के इन छह अध्यायों को भक्त की संगति में भली भांति समझ लेता है तो उसका जीवन समस्त तपस्या और यज्ञ दान चिंताओं को पार करके महिमा मंडित हो उठेगा, क्योंकि केवल krishna भावनामृत के द्वारा ही इतने कर्मों का फल प्राप्त हो जाता है। भगवत गीता में तनिक भी श्रद्धा नहीं है उसे किसी भक्त से भगवत गीता समझनी चाहिए, मनोधर्मियों से नहीं। जो भगवत गीता नहीं समझ पा रहे उन्हें किसी भक्त से भगवत गीता सुननी चाहिए, मनोधर्मियों से नहीं, क्योंकि एक भक्त ही वो भाव आपको बता सकता है, एक भक्त ही वो भाव आपके मन में जगा सकता है जो भगवत गीता के लिए है। हमें भगवत गीता पढ़नी भी श्रील prabhupada जी की चाहिए, क्योंकि वो बहुत बड़े भक्त हैं, शुद्ध भक्त हैं भगवान के। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने भगवत गीता पर टिक्की, टीका टिप्पणी कर रखी है, लेकिन हमें उनकी भगवत गीता को नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि वो लोग भगवान के भक्त भी शायद ना हो। अपनी मर्जी से किसी ने भी, कोई साइंटिस्ट था तो उसने भी भगवत गीता को लिख दिया। तो ये जो है ना, मतलब अपने हिसाब से ही भगवत गीता की, मैं, मुझे ऐसा फील होता है, ऐसे भगवत गीता लिखी जाती है क्या? भगवत गीता तो भगवान की वाणी जो भगवान ने खुद भेजी थी, उसको prabhupada जी ने एक भक्त के भाव से हमारे लिए ट्रांसलेट करके भेज दिया है। तो इससे सुंदर कुछ नहीं हो सकता। जिनके पास भगवत गीता नहीं है वो आज ही भगवत गीता ऑर्डर कर लें। Bhagavad Gita as it is Srila Prabhupada की भगवत गीता iskcon से आप मंगा लीजिए। माता जी जो हैं ग्रुप में लिंक भेज देंगी, आप उसे ऑर्डर कर लीजिए और घर पर उसको पढ़ने की आप प्रयास कीजिए। मैं क्लास लेती हूँ, उसके बाद आप इसे पढ़ेंगे तो आप रिकॉल होगा और समझ में आपको बहुत अच्छे तरीके से आएगा। ठीक है, तो इसी के साथ हम ये अपना अध्याय, बहुत ही सुंदर जो अध्याय था भगवत प्राप्ति का, अंत काल में भगवान को कैसे प्राप्त किया जाए, की थी इस, इसकी की क्या थी कि जीवन भर स्मरण करने से ही भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। तो हम सबको क्या करना है, आज निश्चय करना है कि हम आज से और अभी से, अब तक जो हुआ उसे छोड़ देंगे और आज से और अभी से हरे krishna महामंत्र को अपने जीवन में उतार लेंगे और भगवान की भक्ति में लग जाएंगे। ये जीवन, ये टॉपिक हमारे जीवन के लिए टर्निंग पॉइंट होना चाहिए। आज हमने सुन लिया है तो आज से हम इसे आत्मसात जरूर करेंगे, अपने जीवन का पार्ट बना लेंगे। क्या पता ये मौका फिर दोबारा मिले ना मिले। लोग कहते हैं ना जिंदगी मिलेगी ना दोबारा, तो वो बात यहाँ अप्लाई हो जाती है कि क्या पता ये मौका मिलेगा हमें ना दोबारा, तो कम से कम इस मौके का लाभ उठा लीजिए और भगवान के साथ जुड़ जाइए। वो अपने आप आ जाएंगे आपके पास, सब सब संपूर्ण ऐश्वर्य के साथ आपके पास आ जाएंगे। तो बस थोड़ा सा समय उनके लिए निकाल लीजिए। इसी के साथ मैं ये चैप्टर यहीं पे समाप्त करती हूँ। आप सभी का अंत तक बने रहने के लिए बहुत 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 धन्यवाद। प्रयास कीजिए और लोगों को जोड़ने का और, और लोग भी इसका फायदा उठा सकें, वो सब भी भगवान की भक्ति में आ सकें। इतना छोटा सा प्रयास आपको भी भगवान की सेवा के लिए करना होगा। तो, अ, बहुत धन्यवाद आप सभी का। हरे krishna. श्रीला prabhupada की जय, श्रीला prabhupada की जय। हरे krishna. एनएनडी प्रभु जी को भी स्पेशली धन्यवाद जिन्होंने हमारे लिए प्लेटफॉर्म बनाया और हम लोगों को बहुत ही आसानी से भगवत गीता सुनने और समझने का मौका दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे krishna.
हरे krishna माता जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हरे krishna माता जी।
हरे krishna माता जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हरे krishna.
आज तो आपने बिल्कुल हिलने ही नहीं दिया।